Tomorrow सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। Good morning. Option chain analysis video में मार्केट ने दिया Gap Up 100 पॉइंट का, तुरंत डाउनफॉल हो गया, वापस वहीं पर आ गया जहां पे था। सिंपल सा एक कहानी, 18,300 के आसपास ओपनिंग मिली, थोड़ा सा पुश लिया और धड़ाम से फॉल। 18,300 अभी भी एक लगातार रेजिस्टेंस बना हुआ है, मार्केट में साफ दिखाई दे रहा है 18,300 का रेजिस्टेंस बना हुआ। मैंने आपको कल ही बोला था कि 18,350 का जो लेवल है ये एक क्रूशियल लेवल है, क्योंकि 350 और 450 एक पुराने रेजिस्टेंस भी थे, ध्यान रखिएगा। तो अगर आपको मार्केट कहीं 350 या 450 के आसपास दिखती है तो थोड़ा अलर्ट हो जाइएगा, क्योंकि 350 एक रेजिस्टेंस बन सकता है। अब रही बात क्या 18,200 एक सपोर्ट बन सकता है, ये सारी चीजें NIFTY BANK NIFTY चलते हैं, Option Chain में चेक करते हैं। और <clears throat> मैं आज कोई ट्रेड्स नहीं ले रहा हूं, मैं एक्सपायरी को बहुत कम कोशिश करता हूं ट्रेड्स लेने की, सेफ रहने की, तो मैं कोशिश करूंगा आज कोई ट्रेड नहीं लूंगा। तो I hope शायद कि आज कोई बहुत अच्छी चीज मिल जाए या मैं रहूंगा वैसे, क्योंकि मुझे बाहर कहीं भी जाना है इसलिए तो मैं कोशिश करूंगा ट्रेड नहीं लूंगा, और अगर कोई ट्रेड हुई तो फिर मैं वीडियो जरूर बना कर डालूंगा। 18,300 सबसे पहले चेक करेंगे, क्योंकि वहां से मार्केट ने लिया है एक फॉल। 18,300 को अगर आप देख पा रहे हैं, 75,000 का चेंज इन ओआई आ चुका है, 2,86,000 का ओपन इंटरेस्ट, काफी अच्छे नंबर्स हैं 18,300 पर। और पुट की बात करें तो सिर्फ 37,000 समथिंग का चेंज इन ओआई है। 18,300 को क्लियर कट एक रेजिस्टेंस बना चुके हैं मार्केट में। 18,250 को देखें तो वो भी एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस बन चुका है, दोनों टूटते हुए आपको नजर आ चुके हैं। बात करें 18,200 की तो 200 पर एक छोटा सा कहीं से सपोर्ट नजर आ रहा है। 35,000, 36,000 का चेंज इन ओआई है, 1,51,000 का ओपन इंटरेस्ट है। उसके बाद 18,100 भी एक अच्छा सपोर्ट निकल कर आ रहा है। 18,000 एक लॉन्ग डिस्टेंस अच्छा सपोर्ट निकल आ रहा है। तो सेलर्स जो है वो 18,000 की पुट सेल कर सकते हैं, और बायर्स आप लोग प्लीज ध्यान रखिए कि 300 तो एक रेजिस्टेंस बन ही गया था, 250 भी एक रेजिस्टेंस बन गया था, 350 तो एक रेजिस्टेंस है ही, और अच्छे खासे ऊपर रेजिस्टेंस है। बात करें 250 तो एक मिड जोन बन सकता है मार्केट के लिए। 250 का जो लेवल है वो एक मिड जोन बन सकता है, उसके नीचे 200 एक सपोर्ट है, उसके नीचे 150 भी एक सपोर्ट है, उसके नीचे 100 भी एक सपोर्ट है। फिलहाल के लिए नंबर्स, और नंबर्स बहुत तेजी से चेंज हो रहे हैं, खास ध्यान रखें। अभी फिलहाल के लिए मार्केट को देखें अगर, तो मार्केट ने 200 पे आके ले लिया है एक पॉज, क्योंकि 200 पे थोड़ा सा पुट राइटिंग हमें दिख रही थी, तो ये एक सपोर्ट बनने की कोशिश कर सकता है अनटिल अनलेस यहाँ पे कॉल राइटर बढ़ जाएं। साथ के साथ आप आरएसआई को भी देखिए, ऑलमोस्ट 40 के लेवल पे आ चुका है, तो क्या यहाँ से सपोर्ट लेता है? अगर पुट राइटर्स हमारे बढ़ जाते हैं 18,200 पे और ज्यादा, तो ये एक सपोर्ट बनेगा, नहीं तो ये टूटेगा, तो ऑब्वियस सी बात है आपको कॉल राइटर्स बढ़ते हुए नजर आ जाएंगे। अगर एक बार को फिलहाल के लिए झलक देखें, 18,200 के कॉल राइटर्स 41 है और साथ के साथ देख लेते हैं 35,900 है, 18,900, 35,900। इसको करते हैं रिफ्रेश, ये 4 मिनट का हमें डिफरेंस मिल चुका है। अब देखते हैं 18,200 में क्या आया है, 36,000 बढ़ गए हैं और 18,200 का कॉल राइटिंग बढ़ चुका है भयंकर तरीके से। 4 मिनट में देखिए कितना फर्क है। इसीलिए मैं बोलता हूं भाई साहब कि ऑप्शन चेन को रिफ्रेश करके देखते रहा करिए, ये नहीं कि सुबह देख लिया उसके बाद शाम को बोले सर वहां पर तो सपोर्ट था मार्केट टूट गई, तो ऐसे टूटती है, इसलिए बोलता हूं इसको रिफ्रेश करके देखते रहिए। और यहाँ देखिए 41,000, वहां कहाँ 18,900 से बढ़कर 36,600 हो गया सिर्फ 4 मिनट में, और ये 39,000 से बढ़कर 41 हुआ है सिर्फ। तो <coughs> इस चीज का खास ध्यान रखें, मार्केट क्या है टूट। नेक्स्ट सपोर्ट निकालने की कोशिश करें अगर ऑप्शन चेन में, तो 200 के बाद 150 को देखें, अगर 150 पे भी सेम चीज सिनेरियो नजर आ रही है। अब आपको 8000 का चेंज इन हुआ है, यहाँ पर 33,000 का है, तो क्या ये नंबर चेंज होगा? इसी तरीके से अपडेट करके देखते रहिए चीजों को। आपने प्रॉफिट किया है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। <coughs> BANK NIFTY को देख लेते हैं एक बार। <coughs> 43,000 से फॉल होना शुरू हुआ, <coughs> उसके बाद 42,500 का ऑब्वियस सी बात है एक लेवल है जो वनडे के चार्ट पे हम देख रहे थे, 42,500 का कुछ यहाँ इस प्रकार ऑलमोस्ट टच हो चुका है। तो 43,000 टूटेगा तो 42,500 दिखेगा। ये कल की भी बात हुई थी, इस बात पर अगर प्रॉफिट किया है कमेंट करके जो बता दीजिए। आरएसआई ऑलरेडी 40 के यहाँ पे तोड़ चुका है, 40 के नीचे जा चुका है। अब बात करते हैं, देख लेते हैं एक बार ऑप्शन चेन में कि 42,500 की पहले क्या कहानी है, क्या वहां पे सपोर्ट है या नहीं है। इसे कर लेते हैं रिफ्रेश। 42,500 का एक इंपॉर्टेंट जोन हमारे पास आ चुका है। 42,500 का अगर लेवल देखें, 39,000 का चेंज इन वाई है कॉल राइटिंग में, और पुट राइटिंग में 57,000 का चेंज इन वाई है। ओपन इंटरेस्ट भी काफी अच्छा। तो फिलहाल के लिए जो नंबर्स दिख रहे हैं वो 42,000 को एक सपोर्ट बनाते हुए नजर आ रहे हैं BANK NIFTY में। रही बात 43 को कर देंगे तो 43,000 पे जबरदस्त एक कॉल राइटिंग हो रखी है, 1,10,000 अप्रॉक्स, ओपन इंटरेस्ट भी काफी अच्छा है और पुट राइटिंग सिर्फ 9,000 है, तो काफी अच्छा रेजिस्टेंस था 14,900। ये शुरुआत से था, अगर मॉर्निंग में आप देख रहे होंगे, मैंने मॉर्निंग में चेक किया था इसे, आप भी इसलिए लगातार चेक करें। 42,600 की अगर हम बात करें, 42,600 वो एक टाइट जोन होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि चेंज इन वाई 54,000 और 61,000 कोई खास ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो मिड जोन हो सकता है 42,600। बाकी 700 एक रेजिस्टेंस है, 800 भी एक रेजिस्टेंस, तो सिक्स 500 के ऊपर के जितने भी लेवल्स हैं 500 और 500, 500 के ऊपर के जो लेवल 600, 700, 800, 900, 43,000 सब रेजिस्टेंस नजर आ रहे हैं। और नीचे अगर हम बात करें सपोर्ट निकालने के लिए, एक अच्छा सपोर्ट तो आपको सपोर्ट दिख तो 42,400 पर ही रहा है, लेकिन ये कब रेजिस्टेंस में बदल जाए इसलिए इसको अपडेट होते हुए जरूर देखे रहें, रिफ्रेश करते हुए जरूर देखते रहें। और 42,300 भी एक सपोर्ट नजर आ रहा है, forty three, 42,500 और उससे नीचे जितने भी है वो सपोर्ट नजर आ रहे हैं, ऊपर के रेजिस्टेंस नजर आ रहे हैं। लेकिन आज एक्सपायरी ये चीजें कभी भी बदल सकती हैं, खास ध्यान रखें। इन्हीं सब चीजों के चलते मैं एक्सपायरी को बहुत कम ट्रेड करने की कोशिश करता हूं। पिछली बार हमने 1.25 लाख का प्रॉफिट किया था, आ, अच्छी बात है, एक एक्सपायरी हो गई, महीने में एक दो एक बार एक्सपायरी पे ट्रेड कर लिया, बहुत अच्छी बात है, रिस्क फ्री। यहाँ पर अगर हम देखें निफ्टी में, तो निफ्टी ऑलमोस्ट 200 ब्रेक कर चुका है, सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, यहाँ पे आरएसआई भी सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अगर bank nifty को देखें तो bank nifty तोड़ चुका है, आरएसआई भी ब्रेक हो चुका है। तो क्या दोनों एक ही फेवर में रहेंगे? ऑप्शन चेन को लगातार रिफ्रेश करके देखते रहिएगा। और जिन्होंने भी कॉम्बो कोर्स नहीं ज्वाइन किया, वेबसाइट पे जा सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सिंपल टू ट्रिपल नाइन में पूरा कोर्स डाउनलोड कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं मोबाइल टैब में कहीं पे भी, और लगातार बार बार स्टडी कर सकते हैं। Thank you very much guys. तो फिर मिलते हैं पोस्ट मार्केट आंसर वीडियो में। Thank you.